अगर आप सुबह के ब्रेकफास्ट में या फिर शाम की चाय के साथ कोई ऐसा नाश्ता बनाने की सोच रहे हैं जो कि हेल्दी भी हो और कम तेल में बना हो, लेकिन खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हो तो वीडियो आपके लिए ज़रूर देखिएगा पूरी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर मैंने रख दी है एक कढ़ाई तो आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं। और इसमें मैंने डाल दिया है दो कप के करीब पानी और इसमें डाल देते हैं नमक। तो आधा चम्मच से थोड़ा कम नमक डाला है। साथ ही साथ यहाँ पर मैंने एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है और एक चौथाई चम्मच ही यहाँ पर साबुत जीरा डाला है। और इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ, जैसे ही पानी गर्म होगा, पानी गर्म होने के बाद इसमें ऐड करना है सूजी। तो एक कप के करीब यहाँ पर सूजी डाल रही हूँ। दो कप पानी में यहाँ पर हम एक कप सूजी ऐड करेंगे और केवल दो से तीन मिनट लगेंगे, बिल्कुल ये जो सूजी है आटे की तरह तैयार हो जाएगी। तो हम इसे लगातार चलाते रहना है ताकि जो सूजी है हमारी जल ना जाए, चिपके नहीं कढ़ाई में। तो इसे लगातार चला लेंगे और दो से तीन मिनट में हमारी सूजी जो है बहुत अच्छी सी थिक सी हो जाएगी। आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने डाला कितनी ज़्यादा ये थिक हो गई है। और इसे अब निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में। इससे ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा इसे हम बहुत ज़्यादा थिक नहीं करने वाले हैं। तो इसे निकालते हैं एक बर्तन में। तो यहाँ पर मैंने एक ले लिया है प्लेट और इसमें पूरा सूजी मैं निकाल लेती हूँ। सूजी को मैंने निकाल दिया है प्लेट में और इसे हम ठंडा करेंगे। इतना ठंडा करेंगे कि जिससे हम इसे छू पाएँ। बहुत ज़्यादा ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर इसे प्लेट में अच्छे से रख के मैं ठंडा कर लेती हूँ, तब तक हम बाकी तैयारियाँ कर लेते हैं। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने मिक्सिंग बोल और इसमें डाल लेती हूँ मैं बॉयल आलू। तो तीन यहाँ पर मीडियम साइज़ के बॉयल आलू लिए हैं। तो सबसे पहले इसे मैश कर लेती हूँ। आप चाहें तो इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। अगर आपके आलू ज़्यादा ठंडे हो चुके हैं तो आप उसे ग्रेट कर लें, जिससे कि इसमें मोटे मोटे चंक्स नहीं रहेंगे। तो यहाँ पर मैं फोर्क की हेल्प से इस तरीके से इसे मैश कर लेती हूँ। तो ये आलू मैंने थोड़ी देर पहले ही बॉयल किए थे तो ये आराम से मैश हो गए हैं। और देख सकते हैं कि आलू में बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी गुठलियाँ नहीं रह गई हैं। इसके बाद मिलाएँगे कुछ मसाले, जिससे कि आलू बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच के करीब गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच यहाँ पर मैं डाल रही हूँ भुने जीरे का पाउडर और साथ ही साथ यहाँ पर ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी का पाउडर अच्छे से कलर के लिए। इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो हरी मिर्च भी बारीक कट करके डाल सकते हैं या फिर स्किप कर सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं। साथ में यहाँ पर मैंने डाला है आधा चम्मच आमचूर का पाउडर, साथ ही साथ यहाँ पर मैंने नमक डाला है स्वाद के अनुसार। और इसके बाद मैंने डाल दिया हरा धनिया। तो नमक हमें बहुत ध्यान से डालना है क्योंकि हमने सूजी में भी नमक का यूज़ किया है और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारा जो है आलू का मिक्सचर तैयार हो जाएगा। तो आप इस आलू के मिक्सचर से आप समोसे भी बना सकते हैं, आलू के पराठे भी बना सकते हैं। यहाँ पर हम बनाने वाले हैं सूजी का नाश्ता। तो यहाँ पर ये जो सूजी है ठंडी हो चुकी है, तो बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं हुई है। हाथों पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे जिससे कि जो सूजी है हाथ पे ना चिपके और इसे बिल्कुल गूंद कर हम आटे की तरह तैयार करेंगे तो बिल्कुल स्मूथ सा, क्लीन सा हम डो लगा लेंगे यहाँ पर।
तो यहाँ पर सूजी को मैंने अच्छे से मिला लिया है और इस तरीके से आराम से सूजी जो हमारी इस तरीके से तैयार हो जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। एक बार में बिल्कुल परफेक्ट ये नाश्ता बनने वाला है तो आप सूजी से इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें। हेल्दी बनता है, टेस्टी बनता है और क्रिस्पी भी बनता है। और अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आ रही है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो यहाँ पर जो है मैंने आटे को बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया है और इसके बाद बनाएँगे तीन बड़ी बड़ी लोइयाँ। तो यहाँ पर इसे हमें रोटी की तरह बेल कर तैयार करना है, थोड़ा थोड़ा मोटा बेलना है, इसलिए मैंने यहाँ पर मोटी बड़ी बड़ी लोइयाँ बना ली हैं। यहाँ पर तीन लोइयाँ मैंने बनाकर तैयार कर ली है और काफ़ी बड़ी बड़ी लोइयाँ बन के तैयार हुई है। इसके बाद यहाँ पर मैंने एक चॉपिंग बोर्ड ले लिया है, आप यहाँ पर चकला ले सकते हैं। यहाँ पर इस पर थोड़ा सा मैंने ऑयल लगा लिया जिससे कि जो डो है वो उस पर चिपके नहीं। साथ ही साथ बेलन पे भी थोड़ा सा मैंने ऑयल लगाया है ताकि डो बिल्कुल बेलन पे भी ना चिपके और इसे हम थोड़ा सा हाथों से फैलाएँगे। उसके बाद इस तरीके से बेल कर हम इसे रोटी की तरह शेप दे देंगे। तो यहाँ पर जो ये हमने रोटी बनाई है सूजी वाली, थोड़ी मोटी रखनी है तो रोटी से हमें दुगनी मोटी रखनी है। इसके बाद यहाँ पर ये कुकी कटर लिया है मैंने, तो यहाँ पर इसे हमें शेप देना है। तो शेप देने के लिए यहाँ पर एक कुकी कटर का यूज़ किया। आप चाहे तो ग्लास, कटोरी या कोई भी अगर आपके पास कुकी कटर है, कोई और डिज़ाइन का है तो वो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने राउंड शेप दे रही हूँ, तो इस तरीके से मैंने इसे कट करके तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर एक बार में जितनी लोई मैंने बनाई थी उसमें तीन यहाँ पर राउंड शेप के इस तरीके से सूजी का जो नाश्ता है तैयार होगा। ये मैंने कट कर लिया है और जो बचा हुआ डो है हम दोबारा से मिला देंगे और फिर से इसी तरीके से हम इसे कट करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये दूसरी लोई ले ली है और इससे भी हम कट करके तैयार कर लेते हैं। ये इस तरीके से शेप बनाना है हमें। तो हाथों से पहले फैला लेंगे और इसके बाद इसे बेल लेंगे। तो थोड़ा सा तेल ज़रूर लगाएँगे जिससे कि जो आटा है बिल्कुल भी हाथ में नहीं चिपके। यहाँ पर मैंने इसे बेल लिया है और यहाँ पर जिस तरीके से शेप मैं जो दे रही हूँ, आप चाहें तो इसे छोटा भी दे सकते हैं, बड़ा भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल पूरियों के साइज़ का ये शेप दिया है मैंने यहाँ पर ये। अगर आपके पास स्क्वायर शेप का है तो उस तरीके से भी बना सकते हैं, बिल्कुल सैंडविच जैसा लगेगा ये। तो यहाँ पर देखिए चार मैंने कट किए हैं और बाकी बचे हुए डो से इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। तो ये जो एक्स्ट्रा आटा मैं इसे हटा देती हूँ। यहाँ पर मैंने ये सूजी का जो नाश्ता है इस तरीके से कट करके तैयार कर लिया है। इसके बाद जो हमने आलू का मिक्सचर बनाया है वो यूज़ करना है यहाँ पर। तो आलू का मिक्सचर लेंगे थोड़ा सा, दो से तीन, दो चम्मच के आसपास यहाँ पर हम आलू का मिक्सचर लेंगे इस तरीके से। आप चाहें तो छोटी सी लोई बना के टिक्की का शेप देके इस तरीके से रख सकते हैं। मैंने डायरेक्टली इस तरीके से रख दिया है। उंगलियों से हम फैला देंगे तो इसे थोड़ा हम मोटा ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे और किनारों पे थोड़ा सा हम गैप रखेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से लगा दिया है एक इस, जो सूजी का नाश्ता बनाया था और दूसरा वाला इस तरीके से इसके ऊपर लगा देंगे। तो जैसे मैं वीडियो में कर रही हूँ बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसे लगा देना है। तो हमारा ये एक नाश्ता बन के तैयार हो गया है। थोड़ा सा इस पर हम इस तरीके से कट लगाएँगे नाइफ से या फिर स्पून से। यहाँ पर मैंने फोर्क से इस तरीके से ये लगा देती हूँ जिससे कि देखने में भी नाश्ता हमारा अच्छा लगेगा और दूसरी साइड भी ये निशान हम बना देंगे।
तो यहाँ पर मैंने ये दूसरी साइड भी इस तरीके से बना दिया है। आप चाहें तो प्लेन भी ऐसे भी सेक सकते हैं, लेकिन जब ये सिकता है तो ये डिज़ाइन आता है बहुत ही बढ़िया सा। तो मैंने इस तरीके से इसे बना दिया है। दूसरा भी हमारा ये तैयार हो गया है। इस पर भी इस तरीके से डिज़ाइन बना देंगे। तो यहाँ पर आप कैसे भी बना सकते हैं, जैसे मैंने कट किया है आप दूसरी तरीके से भी किसी तरीके से भी कट कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे ये नाश्ते बिल्कुल सूजी के बन के तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पर जो हमने सूजी का यूज़ किया है वो हमने गर्म पानी में डाल के पकाया था, तो सूजी तो ऑलरेडी पक चुकी है। तो इस नाश्ते को बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि ये हमारे जो नाश्ते हैं सूजी के बिल्कुल तैयार हैं। और अब चलते हैं इन्हें शैलो फ्राई करेंगे। तो शैलो फ्राई यहाँ पर जो हम करेंगे केवल एक चम्मच घी में ही करेंगे, इससे ज़्यादा मैं यहाँ पर यूज़ नहीं कर रही हूँ किसी भी तेल का। तो एक चम्मच में ही करेंगे। आप चाहें तो इसे अच्छे से तेल में डाल के फ्राई भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच ही घी लिया है और इस तरीके से बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे, जैसे कि बहुत अच्छे से क्रिस्पी होगा और अंदर तक जो आलू है वो भी अच्छे से गर्म हो जाएगा, वो भी अच्छे से जो उसमें मसाले डाले हैं वो भी पक जाएगा। तो यहाँ पर अलट पलट कर मैंने इसे अच्छे से पका लिया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा कलर आ गया है और ऊपर से ये बहुत अच्छा सा डिज़ाइन भी आया है। तो इस तरीके से अलटते पलटते हुए इसे हमें पका लेना है। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। तो इस नाश्ते को आप सुबह के ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स के लिए दे सकते हैं। साथ ही साथ आप इसे शाम की चाय के साथ गेस्ट आने पर भी इसे तैयार कर सकते हैं। फटाफट से तैयार होता है, कम तेल का नाश्ता है, सभी को बहुत पसंद आएगा, काफ़ी हेल्दी भी है। तो ज़रूर बनाएं इस तरीके से यह सूजी का नाश्ता और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। आप इसे इंजॉय कर सकते हैं, चटनी केचप किसी के साथ भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बनाइए, फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए, कमेंट करके शेयर कीजिए रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.